हेलो दोस्तों, Indian_GS में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, Jharkhand TGT, PGT and LAB ASSISTANT के पेपर वन के क्वेश्चंस को आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और यह जो सेट है ये मॉडल Set-7 है। जो लोग सेट वन से लेकर Set-6 तक नहीं देखे हैं वो जाके देख लें। जो इसमें टोटल प्रश्नों की जो संख्या रहेगी ये साठ प्रश्न रहेंगे और इन सभी प्रश्नों को पूरे डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ रहेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। और जो लोग इस चैनल में नए हैं, जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए वो सब्सक्राइब कर लें। और जिन्हें इसकी पीडीएफ की ज़रूरत हो वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। तो चलिए जानते हैं प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, सिंधु लिपि निम्नलिखित में से किस ओर लिखी जाती है? मतलब जो सिंधु लिपि है वो उसका डायरेक्शन, लिखने का डायरेक्शन है वो किस ओर रहता है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में दाएँ से बाएँ की ओर, बी में दिया गया है बाएँ से दाएँ की ओर, सी में है ऊपर से नीचे की ओर और डी में दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो जो सिंधु लिपि जो है वो दाएँ से बाएँ की ओर लिखा जाता है। That means इसका ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। मतलब बाएँ दाएँ से लिखना शुरू होता है और आके बाएँ में ख़त्म हो जाता है, फिर दाएँ से लिखना शुरू होता है, फिर ये ऐसा चलते रहता है। तो ये सिंधु लिपि की ये लिखावट जो है जो लिखी जाती है। अब जान लेते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, पूरे विस्तार से जानते हैं क्योंकि इसका डिस्कशन हो गया है। तो हो सकता है सिंधु घाटी सभ्यता से और भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो इसी से रिलेटेड और भी जितनी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स होंगे, चीज़ें होंगे, उन सभी को इसमें जानेंगे। तो ये जो सिंधु घाटी सभ्यता जो है ये भारत का इतिहास जो है इसी के जन्म से ये ऐसा माना जाता है जो सिंधु घाटी सभ्यता है, और जिसे हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता को। और यह माना जाता है कि यह लगभग लगभग जो है दो हज़ार पाँच सौ ईसा पूर्व दक्षिण एशिया के पश्चिम भाग में, जो समकालीन अभी जो प्रेजेंट इलाका जो है ये पाकिस्तान और पश्चिमी भारत तक ये फैला हुआ ये सिंधु घाटी सभ्यता था। और ये सिंधु घाटी जो है ये मिस्र, मेसोपोटामिया, भारत और चीन की चार प्राचीन शहरों वाली सभ्यता में से ये सबसे बड़ी सभ्यता का घर थी जो सिंधु घाटी सभ्यता थी। तो ये सभी चीज़ें जो रिलेटेड हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं उन्नीस सौ बीस के दशक में भारतीय पुरातत्व विभाग जो कि Indian ASI archaeological survey of India ने सिंधु घाटी की खुदाई की, जिसमें दो पुराने शहरों के खंडहर जैसे कि मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा की ये खोज की गई थी उन्नीस सौ बीस में। और उन्नीस सौ चौबीस में ही एएसआई के द्वारा ये जो इसके महानिदेशक थे जिनका नाम था जॉन मार्शल ने ये मतलब बता दिया, कंफर्म कर दिया कि सिंधु घाटी एक नई सभ्यता की इसने मतलब घोषणा कर दी थी कि ऐसा खोजा गया है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो कि सिंधु घाटी से रिलेटेड हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं इसमें जो शहर थे सिंधु घाटी सभ्यता के अंदर जितने भी शहर थे उन सभी शहरों को भी जान लेते हैं। तो ये पहला शहर जो है ये हड़प्पा, जो कि उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में ये खोजा गया था और ये दयाराम साहनी के द्वारा खोजा गया था हड़प्पा शहर को। ये क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, तो ये भी याद रखें कि हड़प्पा जो है ये किसके द्वारा खोजा गया था, तो ये दयाराम साहनी जी के द्वारा खोजा गया था। और ये कब खोजा गया था, ये 1921 ईस्वी में खोजा गया था। अब ये हड़प्पा जो है ये कौन से इलाके में अब है, तो ये पंजाब पाकिस्तान के मोंटगोमरी ज़िले में रावी नदी के तट पर ये स्थित जो है हड़प्पा। और इसमें जो पाए गए चीज़ हैं वो थे मानव शरीर रचना विज्ञान, ये बलुआ पत्थर की मूर्तियाँ यहाँ पर पाई गई और अनाज का भंडार यहाँ पर पाया गया था और बैलगाड़ी भी यहाँ पे देखने को मिला था, जो हड़प्पा जो साइट है इसमें। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट साइट क्या है, मोहनजोदाड़ो, जिसको मृतकों का टीला भी इसको बोला जाता है। और ये जो है इसको 1922 में R D Banerjee, that means Rakhal Das Banerjee के द्वारा ये खोजा गया था मोहनजोदाड़ो को। और इसमें जो है ये पाकिस्तान जो है पंजाब का जो पाकिस्तान इलाका है, सॉरी पाकिस्तान का जो पंजाब इलाका है के लकराना ज़िले में सिंधु नदी के तट तट पर ये सिचुएटेड है जो मोहनजोदाड़ो है। और इसमें क्या क्या मिले हैं, इसमें मिला है महान स्नानागार मिला है और ये धान्यागार मिला है, कांस्य नृत्य करने वाली लड़की मिली है, पशुपति महादेव की मुहर मिली है, दाढ़ी वाले आदमी की सेल खड़ी मूर्ति मिली है और बुने हुए सूत का एक टुकड़ा भी इसमें प्राप्त हुआ है। तो इससे भी प्रश्न बनते हैं कि जो महान स्नानागार है वो कहाँ पर पाया गया था, तो ये मोहनजोदाड़ो में पाया गया था। और ये जो दाढ़ी वाले आदमी की सैल खड़ी मूर्ति जो है ये भी मोहनजोदाड़ो में पाया गया था। इनसे प्रश्न बनते हैं। और ये भी जो है पशुपति महादेव की मुहर भी यहाँ पर पाई गई है। अब नेक्स्ट साइट जानते हैं। नेक्स्ट साइट है सुक्ता गेंदौर। ये जो इसकी खोज जो की गई थी ये उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी और ये अस्टिन के द्वारा इसकी खोज की गई थी। ये जो साइंस मतलब वैज्ञानिक का जो नाम है इसे याद रखें। अब इसमें जो है ये जो सुक्ता जेंडर जो है ये पाकिस्तान के दक्षिणी पश्चिम बलूचिस्तान प्रांत में दस्त नदी पर ये सिचुएटेड है जो सुक्ता जेंडर है। और यह जो है हड़प्पा और बेबीलोन के बीच एक व्यापार का ये बिंदु ऐसा माना जाता है। नेक्स्ट साइट है चान्हूदारो। ये जो है एन जी मजुमदार के द्वारा ये खोजा गया था और ये 1931 में इसकी खोज हुई थी। और ये जो है सिंधु नदी पर ये सिचुएटेड है जो चान्हूदारो है, मतलब उसके किनारे ये बसा हुआ शहर था। और इसमें क्या क्या मिले हैं, इसमें मिला है मनका बनाने की दुकान ये इसमें मिला है और बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का पद चिन्ह ये यहाँ पर मिला है, तो ये याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अमरी। अमरी किसके द्वारा खोजी गई थी, तो ये 1935 में एन जी मजुमदार के जी के द्वारा ही ये खोजी गई थी। और ये भी जो है सिंधु नदी के तट पर ये सिचुएटेड एक शहर था। और इसमें जो साक्ष्य मिले हैं ये मृग का साक्ष्य मिला है। नेक्स्ट है कालीबंगा। इसमें जो है उन्नीस सौ तिरपन में इनकी खोज घोष जी के द्वारा की गई थी और ये जो है घग्गर नदी के तट पर राजस्थान में ये सिचुएटेड है कालीबंगा। और इसमें जो मिलते हैं साक्ष्य हैं वो है अग्निवेदी और ऊँट की हड्डियाँ यहाँ पर मिली है और लकड़ी का हल यहाँ पर मिला है कालीबंगा में। तो ये सभी चीज़ें याद रखने वाली चीज़ें हैं, तो एक दो बार पढ़ लें। अब नेक्स्ट जानते हैं लोथल जो है ये आर राव जी के द्वारा ये खोजा गया था और ये उन्नीस सौ तिरपन में इसकी खोज की गई थी। और ये कहाँ पर सिचुएटेड है? ये सिचुएटेड खंबात की खाड़ी के पास भोगवा नदी पर ये गुजरात में सिचुएटेड है। जो लोथल जो है, लोथल से याद रखें कि ये गुजरात में सिचुएटेड है। और यहाँ पर क्या क्या मिले हैं? यहाँ पर मिला है पहला मानव निर्मित बंदरगाह यहाँ पर मिला है और यहाँ पर जहाज़ बनाने का स्थान यहाँ पर पाया गया है और चावल का छिलका, अग्निवेदी और शतरंज खेल के जो यहाँ पर साक्ष्य यहाँ पर पाए गए हैं लोथल में। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर क्या क्या पाया गया है, यहाँ पर जहाज़ बनाने का मतलब ये एक स्थान पाया गया क्योंकि ये समुद्री के किनारे ये बसा हुआ है। जो गुजरात है वो समुद्र के किनारे बसा हुआ एक मतलब इंडिया का स्टेट है, तो इसीलिए यहाँ पर क्या क्या मिलते हैं, ये बंदरगाह का साक्ष्य यहाँ पर मिलता है और जहाज़ बनाने का स्थान यहाँ पर मिले हैं। नेक्स्ट है सुरकोटडा जो है, सुरकोटदा, इसको इंग्लिश में सुरकोटडा बोला जाता है। तो जिस इसकी खोज जो है ये जेपी जोशी जी के द्वारा इसकी खोज की गई थी और उन्नीस सौ चौंसठ में इसका खोज किया गया था और ये भी गुजरात में सिचुएटेड है। और यहाँ पर क्या क्या मिले हैं, घोड़ों की हड्डियाँ मिली है और मनका यहाँ पर प्राप्त हुआ है। अब नेक्स्ट जानते हैं बनवाली, ये किनके द्वारा खोजा गया था? ये आर एस बिष्ट जी के द्वारा ये उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी खोज की गई थी और ये हरियाणा के हिसार जिला में ये सिचुएटेड है बनवाली। और यहाँ पर जो मिला है ये मनका मिला है, जौ मिला है, पूर्व हड़प्पा और हड़प्पा संस्कृति दोनों के साक्ष्य यहाँ पर बनवाली में पाए गए हैं। नेक्स्ट है धोलावीरा, ये भी आर एस बिष्ट जी के द्वारा खोजी गई थी और ये उन्नीस सौ पचासी में खोज की गई थी इनका धोलावीरा का। और ये जो है कच्छ के रन गुजरात में ये सिचुएटेड है और ये जल संचयन प्रणाली, पानी का हौज, ये यहाँ पर यह सब पाया गया है। तो ये था दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड उसके जितने भी शहर थे वहाँ पर क्या-क्या पाए गए थे और किनके द्वारा उस शहर की खोज की गई थी, ये सभी जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने डिस्कस कर दिया। तो वीडियो को एक दो बार ज़रूर देखें ताकि आपको समझ में आए, या तो फिर एक ही बार में नोट्स बनाते जाएं ताकि आपको रिवीजन करने में आसानी हो। अब नेक्स्ट जानते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी सूची सुमेलित नहीं है, मतलब सही सम्मेलन नहीं किया हुआ है। तो इसमें दिया गया है ए में भारतनाट्यम जो कि तमिलनाडु का ये है, कथकली केरल का, सी में मोहिनीअट्टम जो है मणिपुर का, और डी में कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का। तो ये सही सुमेलित कौन सा नहीं है? तो इसमें जो है मोहिनीअट्टम जो है ये मणिपुर का नहीं है, बाकी जो भारतनाट्यम जो है ये तमिलनाडु का ये है, कथकली ये फोल्क डांसेस हैं जो कि केरल का है, और कुचिपुड़ी जो है ये आंध्र प्रदेश का फोल्क डांस है। तो ये सभी चीज़ें याद रखने लाइक है। तो ये जो मोहिनीअट्टम जो है ये केरल का एक प्रसिद्ध शास्त्रीय संगीत है जिसे एक महिला द्वारा ये प्रस्तुत किया जाता है, जो मोहिनीअट्टम है। तो ये जान याद रखें कि मोहिनीअट्टम कहाँ का है, ये केरल का है, केरल राज्य का है। अब नेक्स्ट जानते हैं अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में लॉर्ड हेस्टिंग्स, बी में दिया गया लॉर्ड कैनिंग, बी सी में दिया गया लॉर्ड एमहर्स्ट और डी में दिया गया लॉर्ड ऑकलैंड। तो जो अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हो रहा था उस टाइम भारत का गवर्नर जनरल कौन था? उस टाइम भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग था, ये याद रखें। अब इसमें क्या है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ये लॉर्ड कैनिंग जो है यहाँ के गवर्नर जनरल थे और इनका कार्यकाल जो था ये उन्नीस सौ छप्पन से लेके उन्नीस सौ बासठ तक था। और लॉर्ड कैनिंग भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल तथा ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का पहला वायसराय ये था। अब इसमें विद्रोह जो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है ये कई नामों से ये जाना जाता है, जिसको सिपाही विद्रोह भी कहते हैं, जो कि ब्रिटिश इतिहासकारों द्वारा ये कहा गया है, और भारतीय विद्रोह, महान विद्रोह और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह और भारतीय विद्रोह और स्वतंत्रता का पहला युद्ध भी इसको कहा जाता है। तो ये भी चीज़ें जो है याद रखने लायक हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं लॉर्ड कैनिंग के बारे में भी जान लेते हैं। तो इनका जो पूरा नाम था चार्ल्स जॉन कैनिंग, जो कि अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान भारत का राजनेता और गवर्नर जनरल था और वह जो है अठारह सौ अंठावन में भारत का पहला वायसराय भी इनको बनाया गया था। और उसके कार्यकाल में हुए महत्वपूर्ण घटनाएं निम्नलिखित हैं जो कि दिए गए हैं। इनका मेन काम क्या था, जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सफलतापूर्वक इनके द्वारा ये दबाया गया था, मतलब इसको कुचल दिया गया था। और भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ को ये पारित करना, जिसे भारत में पोर्टफोलियो प्रणाली की शुरुआत की गई थी। और नेक्स्ट है व्यापगत के सिद्धांत को वापस लेना, जो कि अठारह सौ अंठावन के विद्रोह का मुख्य कारणों में से ये एक था। और बाकी ये सभी चीज़ें हैं जो कि इनके द्वारा किए गए थे, तो ये भी याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में नलिनी सेन गुप्ता, बी में दिया गया सरोजिनी नायडू और सी में दिया गया है एनी बेसेंट और डी में दिया गया है कादम्बी कादम्बिनी बोस। तो इसमें जो राइट आंसर क्या होगा इसका, जो Akhil Bharatiya Congress that means Indian National Congress की जो प्रथम महिला अध्यक्ष जो थी ये एनी बेसेंट जी थी, जो कि चुनी गई थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष। अब इसके बारे में जान लेते हैं। जो एनी बेसेंट जो थी ये आंग्ल आयरलैंड से थी, मतलब आयरलैंड की थी और ये मतलब यहाँ पर आके बसी हुई थी इंडिया में। और वे वर्ष 1907 से लेकर 1933 तक थियोसोफिकल सोसाइटी की प्रधान रहीं और वर्ष 1916 में होम रूल लीग का गठन किया तथा 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला ये अध्यक्ष ये बनी थी। तो ये सभी इनके द्वारा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे, इसको भी याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं नेक्स्ट प्रश्न है, वी डी सावरकर द्वारा स्थापित गुप्त संगठन कौन सा था? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में युगांतर समिति, बी में दिया गया अनुशीलन समिति, सी में दिया गया है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन और डी में दिया गया है अभिनव भारत। तो जो वी डी सावरकर जी थे इनके द्वारा स्थापित जो संगठन का नाम था ये था अभिनव भारत था, जो कि इनके द्वारा स्थापित किया गया एक गुप्त संगठन था। मतलब ये किन्हीं को बता के ये नहीं किए थे, ये अपने ये में मतलब गुप्त तरीके से इस संगठन का स्थापित किया गया था। इसमें जो है इनको मतलब इनका जन्म कब हुआ था वी डी सावरकर जी का? इनका जन्म हुआ था 28 मई अठारह सौ तिरासी में, जो कि भागौर में इनका जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु 26 फरवरी उन्नीस सौ छियासठ में मुंबई में इनकी मृत्यु हो गई थी। और ये जो किस पार्टी से रिलेटेड थे, ये है हिंदू महासभा से रिलेटेड जो थे वी डी सावरकर जी थे। और इनका मतलब इनके जो बच्चे थे वे थे विश्वास सावरकर, प्रभात चिपलुंकर और लास्ट है प्रभाकर सावरकर। इनकी जो पत्नी का नाम था ये था यमुना बाई सावरकर, इनकी पत्नी का नाम था। तो ये सभी चीज़ें हैं जो कि वी डी सावरकर से रिलेटेड हैं। तो इससे प्रश्न बन सकते हैं क्योंकि हाल ही में पॉलिटिकली वी डी सावरकर जी का काफ़ी आलोचना मतलब किया गया था और ये काफ़ी न्यूज़ में थे, तो इससे रिलेटेड प्रश्न आ सकते हैं, तो ये भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं, भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन से ये मिलती है? तो वो कौन सी प्रदेश की मतलब कौन सी राज्य की जो सीमा है वो तीनों देशों से ये मिलती है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में अरुणाचल प्रदेश, बी में दिया गया मेघालय, सी में पश्चिम बंगाल और डी में दिया गया है सिक्किम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जो सिक्किम स्टेट जो है ये तीनों देशों से इसकी बॉर्डर शेयर होती है। पहला नेपाल, भूटान और चीन, तीनों देशों से सिक्किम की जो बॉर्डर है वो शेयर होती है। ये यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, ये है सिक्किम, छोटा सा दिख रहा होगा, और इधर नेपाल है, इधर चाइना, उसके बाद इधर क्या है भूटान। तो ये तीनों देशों से ये इसका बॉर्डर जो है शेयर होता है। तो इंडिया का मैप भी आप अच्छे से ध्यान में रखें क्योंकि इससे रिलेटेड एक दो प्रश्न बनेंगे ही बनेंगे। तो अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, कावेरी नदी का उद्गम कहाँ पर हुआ था, मतलब कहाँ से हुआ है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में सह्याद्री में, बी में दिया गया है ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में, सी में दिया गया है गवालीगढ़ पहाड़ियों में और डी में है अमरकंटक में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option number B होगा। दैट मीन्स जो कावेरी नदी है ये ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से होकर मतलब यहाँ से इसका उद्गम स्थल है, यहाँ से निकलती है। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं, भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय मतलब रखे गए हैं? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में बाईस, बी में दिया गया है चौबीस, सी उनतीस और डी में दिया गया है बत्तीस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option number C होगा। दैट मीन्स जो ग्यारहवीं सूची है हमारे संविधान की, उसमें टोटल उनतीस सब्जेक्ट मतलब इसमें शामिल किया गया है, रखा गया है। तो ये याद रखें, ये ऑप्शन ऊपर नीचे हो गया तो उससे कोई कंफ्यूजन की कोई बात नहीं है। अब नेक्स्ट जानते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से ये जोड़ा गया था। तो ये भी याद रखें कि ग्यारहवीं अनुसूची है वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको हमारे संविधान में ऐड किया गया है, जिसमें कुल जो है ये उनतीस विषय हैं, जैसे कि मत्स्य उद्योग, पेयजल, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, परिवार कल्याण, महिला एवं बाल विकास, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, ये सभी विषय इसमें शामिल किए गए हैं। अब अगला प्रश्न है, चेलैया समिति का संबंध किससे है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर से में सुधार, बी में दिया गया बैंकिंग प्रणाली में सुधार, सी में दिया गया आयात निर्यात नीति और डी में दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो जो चेलैया समिति जो है ये प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष कर में सुधार के लिए ये बनाया गया था। That means direct tax और इनडायरेक्ट टैक्स जो होते हैं उसमें सुधार करने के लिए ये समिति का गठन किया गया था, जिसका नाम है चेलैया समिति। इसका गठन जो है ये वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे पे ये मतलब किया गया था इसका। अब नेक्स्ट जानते हैं, भारत ने टोक्यो पैरालंपिक में कुल कितने पदक ये जीते हैं? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में दस, बी चौदह, सी में दिया गया सोलह और डी में दिया गया उन्नीस। तो जो टोक्यो पैरालंपिक हुआ था उसमें भारत के द्वारा टोटल कितने पदक जीते गए थे? तो टोटल उन्नीस पदक जीते गए थे भारत के द्वारा और ये टोक्यो पैरालंपिक में ये जीते गए पदक थे। अब नेक्स्ट जानते हैं, अब प्रश्न जो रहेंगे ये झारखंड सामान्य ज्ञान से रिलेटेड रहेंगे, तो इसे भी ध्यान से देखें। इसमें पहला प्रश्न है, झारखंड की जनगणना से दिए गए कथनों में से कौन सा कथन असत्य है, दैट मीन्स फॉल्स कथन कौन सा है? तो इसमें दिया गया है एक में झारखंड की दशक की जनसंख्या वृद्धि जो है, वृद्धि दर जो है ये बाईस पॉइंट फोर फोर प्रतिशत है। और सेकंड में दिया गया है झारखंड की दशक की जनसंख्या वृद्धि दर की दृष्टि से देश में जो ये जो दसवां स्थान पर है। और तीसरा में दिया गया है झारखंड की साक्षरता दर की दृष्टि से देश में तीसवां स्थान में है। तो इसमें कौन सा कथन जो है वो असत्य कथन है ये पूछा गया। तो इसमें दिया गया ऑप्शन ए में केवल वन, बी में केवल टू, सी केवल थ्री और डी में दिया गया है वन टू एवं थ्री। तो इसमें से फॉल्स स्टेटमेंट कौन कौन सा है? तो ये ऑप्शन नंबर जो थ्री है ये केवल फॉल्स है। दैट मीन्स झारखंड की साक्षरता दर की दृष्टि ये तीसवां स्थान पे नहीं है, बाकी ये सभी करेक्ट स्टेटमेंट दिए गए हैं। अब ये जान लेते हैं कि झारखंड की साक्षरता दर की दृष्टि अगर देश में देखा जाए तो ये बत्तीसवां स्थान पे है और इसकी जो साक्षरता दर है दैट मीन्स लिटरेसी रेट जिसको बोलते हैं ये है छियासठ पॉइंट फोर वन प्रतिशत। तो ये भी याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं झारखंड का प्रमुख त्यौहार वंदना के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है, मतलब ट्रू स्टेटमेंट कौन सा है? तो इसमें दिया गया ए में इस पर्व का आयोजन कार्तिक अमावस्या के दौरान सप्ताह भर किया जाता है। बी में दिया गया है इस पर्व की शुरुआत ओहिरा गीत के साथ की जाती है। और सी में है यह त्यौहार पालतू जानवरों से संबंधित है, इसमें कपड़ों तथा गहनों से जानवरों को सजाया जाता है। और डी में दिया गया है सभी कथन सत्य है। तो इसमें कौन सा कथन जो है ये सत्य है? तो इसमें जितने भी कथन दिए गए हैं ये सभी कथन जो है ये सत्य है। और ये जो बंदना त्यौहार जो है इनसे रिलेटेड ये सभी कथन है। तो ये भी याद रखें कि बंदना त्यौहार में क्या क्या किया जाता है। इसमें जो है इस पर्व का आयोजन जो है ये कार्तिक अमावस्या के दौरान सप्ताह भर ये किया जाता है, मतलब एक सप्ताह चलने वाला ये त्यौहार है जो बंदना त्यौहार है। और इस पर्व की जो शुरुआत है अहिरा गीत के साथ ये की जाती है और इसमें पालतू जानवरों से संबंधित है जो कि इन सभी जानवरों को कपड़े तथा गहने से सजाया जाता है। तो ये इसका सभी कथन जो है ये सत्य कथन है। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं, झारखंड की कौन सी तीरंदाज खिलाड़ी जो दुनिया की नंबर वन तीरंदाज तीरंदाज मतलब खिलाड़ी ये बन गई है? तो इसमें दिया गया है ए में दीपिका कुमारी, बी में दिया गया है कोमोलिका बारी और सी में दिया गया है आशा रानी होरो और डी में है रीना कुमारी। तो ये कौन सी तीरंदाजी खिलाड़ी है जो कि दुनिया में नंबर वन तीरंदाजी खिलाड़ी ये बन गई हैं, जो कि झारखंड से रिलेटेड है? तो इसका जो दीपिका कुमारी जो है ये इसका राइट आंसर है, that means option number A इसका राइट आंसर है। दीपिका कुमारी ये तीरंदाजी खेल से रिलेटेड है और ये दुनिया की नंबर वन तीरंदाज खिलाड़ी ये बन गई है जो कि झारखंड राज्य से रिलेटेड है। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, झारखंड राज्य से संबंधित व्यक्तियों के संबंध में सही सम्मेलन कौन सा है? तो इसमें दिया गया ए में न्यायाधीश लोकनाथ प्रसाद जो कि झारखंड राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं, बी में दिया गया सुधीर त्रिपाठी झारखंड कर्मचारी आयोग के अध्यक्ष और सी में है डॉक्टर अनिल कुमार महतो जो कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष और डी में दिया गया उपयुक्त में से सभी। तो ये कौन सा सम्मेलन जो है ये सही सम्मेलन ये पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ये ऑप्शन नंबर डी होगा, दैट मीन्स ये सभी जो है ये सही हैं। बाकी एक बार एक बार चेक कर लें कि अभी कोई चेंज हुआ है क्या इन सभी में से, तो हो सकता है कुछ चेंज हुआ होगा बनाते बनाते। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, रमेश बेस को झारखंड का राज्यपाल बनाया गया, नए राज्यपाल के रूप में उनका क्रम क्या है, मतलब वो कितने नंबर के राज्यपाल हमारे झारखंड के बने थे। तो इसमें दिया गया ए में नौवां, बी में दिया गया बारहवां, सी में ग्यारहवां और डी में दिया गया है, सॉरी ये बी ऊपर हो गया, ये बी है और ये डी है, तो बी में दसवां दिया गया है और डी में बारहवां दिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा, जो रमेश बैस जो है ये हमारे झारखंड के नौवें राज्यपाल के रूप में ये पद ग्रहण किए थे, तो ये याद रखें।
अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से झारखंड के कौन कौन से ज़िले बिहार को स्पर्श करते हैं, मतलब बिहार को टच करने वाले कितने ज़िले और कौन कौन से ज़िले हैं हमारे झारखंड के। तो इसमें ऑप्शन में दिया गया है, ए में दिया गया है गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, धनबाद, बोकारो, देवघर। बी में दिया गया है, इसका ऑप्शन तो पूरा ऊपर नीचे हो गया तो ये थोड़ा कंफ्यूज ना करें, बस ऑप्शन को देखें कि कौन कौन सा ऑप्शन है। तो इसमें बी में दिया गया है गढ़वा, पलामू, चतरा, दुमका, जामताड़ा, गिरिडीह, गोड्डा, बोकारो, देवघर, दुमका। और सी में है गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, साहेबगंज। और डी में दिया गया गढ़वा, साहेबगंज, चतरा, रामगढ़, सरायकेला, खरसावां, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, जो कि बिहार ज़िले को स्पर्श करते वाले, मतलब बिहार जो स्टेट है उसको टच करने वाले हमारे झारखंड के कौन कौन से ज़िले हैं। तो इसका राइट आंसर ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, that means Garhwa, Palamu, Chatra, Hazaribagh, Koderma, Giridih और साहेबगंज, जो कि नॉर्थ इलाके के जो ये ज़िले हैं ये सभी टच करते हैं बिहार को। ये इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है, जो कि गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा और साहेबगंज, जो कि बिहार राज्य को ये सभी स्पर्श करते हैं। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं, निम्नलिखित में से झारखंड के उत्तरवर्ती नदियाँ कौन कौन से हैं। तो इसमें दिया गया ए में सोन नदी, बी कोयल नदी, सी में दिया गया अमानत नदी और डी में दिया गया उपयुक्त में से सभी। तो जो नॉर्थ इलाके में जो नदियाँ बहती है झारखंड के, वो कौन कौन सी नदियाँ हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ये सभी जो नदियाँ सोन नदी, उत्तरी कोयल नदी और ये अमानत नदी, ये सभी नॉर्थ इलाके में मतलब उत्तरवर्ती नदियाँ, ये सभी झारखंड की नदियाँ हैं। तो that means option number C sorry D इसका करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, सखाराम गणेश देव देउस्कर के संदर्भ में कौन सा कथन ये असत्य है, दैट मीन्स फॉल्स कथन। तो इसमें दिया गया है ए में इनका जन्म मराठा परिवार में देवघर में हुआ था। बी में दिया गया है इन्होंने बांग्ला भाषा में कई पुस्तकों की रचना की जिनमें तिलकेर मुकदमा, देसोर कथा आदि प्रमुख है। और सी में दिया गया है देसोर कथा इनमें में इन्होंने भारत पर अंग्रेजी राज्य के प्रतिकूल आर्थिक परिणामों की विवेचना किया, जिसके कारण अंग्रेजों द्वारा 1910 ईस्वी में इस पुस्तक को प्रतिबंध कर दिया गया। और डी में दिया गया वे हिंदी दैनिक हितवादी के उप संपादक भी थे। तो इसमें से कौन सा फॉल्स स्टेटमेंट है जो कि सखाराम गणेश देउस्कर से रिलेटेड है। तो ये जो इसका ऑप्शन नंबर डी जो है वे हिंदी दैनिक हितवादी के उपसंपादक ये नहीं थे और यही इसका करेक्ट आंसर होगा।
अब ये जान लेते हैं जो सखाराम गणेश देव बंगाल दैनिक हितवादी के उपसंपादक थे, ये भी याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिटिश शासनकाल के दौरान सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में से लेके 1833 ईस्वी तक झारखंड क्षेत्र को किस नाम से ये जाना जाता था? जो ब्रिटिश का टाइम था उस टाइम झारखंड को किस नाम से पुकारते थे? तो इसमें दिया गया ए में कांकचौल, बी में दिया गया संथाल परगना, सी में दिया गया है छोटा नागपुर और डी में दिया गया है कोकरा या फिर खोखरा। तो जो ब्रिटिश लोग थे ये हमारे झारखंड को ये छोटा नागपुर क्षेत्र से ये पुकारते थे, मतलब उस टाइम इस इलाके का नाम छोटा नागपुर रखा गया था। अब नेक्स्ट जानते हैं, सफाहोड़ आंदोलन के संदर्भ में कौन सा कथन ये असत्य है, दैट मीन्स फॉल्स कथन चुनने के लिए इसमें बोला गया। तो इसमें दिया गया है ए में इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता लाल हेम्ब्रम एवं बंगम मांझी थे। बी में दिया गया इस आंदोलन के दौरान लाल बाबा ने संथाल परगना में देशोद्धारक दल की स्थापना की। सी में दिया गया इस आंदोलन का संबंध उरांव जनजाति से है। डी में है लाल बाबा ने इस आंदोलन में शामिल लोगों को राम नाम का मंत्र दिया तथा मांस मंदिरा ना सेवन करने मतलब सेवन से उन्हें रोक दिया था। तो इसमें असत्य कथन कौन सा है, तो ये देख लें। असत्य कथन जो है ये ऑप्शन नंबर सी है, दैट मीन्स इस आंदोलन का संबंध जो है ये उरांव जनजाति से है, जबकि ये गलत है। इसका जो संबंध जो है ये संथाल जनजाति से था, जो कि इसके जो नेतृत्व कर्ता कर्ता जो थे वो वो थे ये लाल हेम्ब्रम, जिसको लाल बाबा भी बोला जाता था। अब नेक्स्ट जानते हैं, इस आंदोलन के नेतृत्व खरवार जनजाति के भागीरथी मांझी के द्वारा मतलब ये किया गया था। और खरवार जो खरवार आंदोलन जो है ये इसके नायक भागीरथ मांझी जो थे, मतलब ये खरवार आंदोलन से रिलेटेड है, वो सफाहोड़ आंदोलन से रिलेटेड वो प्रश्न था। अब नेक्स्ट जानते हैं, अब सामान्य विज्ञान से प्रश्न रहेंगे तो इसे भी ध्यान से देखिए। नेक्स्ट प्रश्न है, पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी क्योंकि, मतलब इसका रीज़न क्या है टूटने का रीज़न। तो इसमें दिया गया ए में जमने पर बोतल सिकुड़ती है, बी में जमने पर जल का आयतन घट जाता है, सी में दिया गया है जमने पर जल का जो आयतन है वो बढ़ जाता है, और डी में दिया गया है कांच उष्मा का कुचालक होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका correct answer option number C हो जाएगा, दैट मीन जमने पर जल का जो आयतन है वो बढ़ जाता है और जिसके कारण जो बोतल है वो टूट जाता है। अब नेक्स्ट जानते हैं, हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा पृथ्वी के स्थल से छोड़ा जाता है, वायुमंडल की में ऊंचाई पर जाने से वो क्या होता है उस गुब्बारे का। तो इसमें दिया गया ए में गुब्बारे का आमाप में कमी आएगी। बी में दिया गया गुब्बारे चपटा होकर चक्रिका प्रकार का आकार में आ जाएगा। और सी में दिया गया गुब्बारे का आमाप जो है मतलब उसका माप जो है में वृद्धि होगी। और डी में दिया गया गुब्बारे का आमाप व आकार पहले समान ही रहेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जो गुब्बारा जो है जिसमें मतलब हवा भर के उसको छोड़ दिया जाता है तो उसमें क्या परिवर्तन इसमें आती है, तो इसमें जो परिवर्तन आती है इसमें आमाप में ये वृद्धि ये पाई जाती है। ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं, हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन जो है, पॉलीथीन का जो गुब्बारा है, जब पृथ्वी के स्थल को छोड़ से छोड़ा जाता है तो वायुमंडल में ऊंचाई पर जाने से वायु का घनत्व कम हो जाता है, इसलिए गुब्बारे का माप जो होता है मतलब उसका जो एरिया जो होता है वो बढ़ जाता है, फैल जाता है गुब्बारा। तो ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं, तारे चमकते हैं किंतु ग्रह नहीं चमकते क्योंकि, मतलब ग्रह क्यों नहीं चमकते हैं और तारे चमकते हैं, तो इसका मेन रीजन क्या है। तो इसमें दिया गया है, ए में दिया गया वे स्थिर प्रबलता का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं। बी में दिया गया है उन्हें पृथ्वी से दूरी समय के साथ परिवर्तित नहीं होती। और डी में दिया गया है वे पृथ्वी से अत्यधिक दूर पर हैं और परिणाम स्वरूप प्रकाश की प्रबलता में कमी हो जाती है। और डी में दिया गया वे पृथ्वी के करीब हैं इसलिए उनसे अधिक प्रकाश मिलता है और प्रबलता में यदि छोटे मोटे परिवर्तन होते भी हैं तो वो नज़र में नहीं आता है। तो इसका मेन रीज़न क्या है, इसका मेन रीज़न यही है option number D, that means वे पृथ्वी के करीब हैं इसलिए उनमें अधिकांश प्रकाश ये मिलता है और प्रबलता में यदि छोटे मोटे परिवर्तन जो कि है वो नज़रअंदाज में नहीं आते हैं। तो ये इसका मेन रीज़न है। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न क्या है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसके द्वारा ये की गई थी, ये प्रश्न है। तो इसमें दिया गया है ऑप्शन में ए में जोसेफ जॉन थॉमसन द्वारा, बी में दिया गया न्यूट्रॉन न्यूटन द्वारा, सी में फेराडे द्वारा और डी में दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो जो इलेक्ट्रॉन है इसकी खोज जो है ये की गई थी थॉमसन के द्वारा, इसकी खोज की गई थी इलेक्ट्रॉन की खोज, तो ये याद रखें। अब नेक्स्ट है प्रोटॉन की खोज जो है 1917 में ये रदरफोर्ड जी के द्वारा खोजा गया था और न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक के द्वारा ये किया गया था और इलेक्ट्रॉन को अठारह सौ संतानवे ईस्वी में ये खोदा खोजा गया था और ये ब्रिटेन के महान भौतिकवाद हैं जिनका नाम था जोसेफ जॉन थॉमसन और इन्हीं के द्वारा इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं, जल गैस है मतलब जल गैस का फॉर्मूला क्या है। तो इसमें दिया गया ऑप्शन में ए में C O plus H two, B में दिया बी में दिया गया C O plus H two O, C में दिया गया C O two plus H two और डी में दिया गया C O two plus H two O. ये टू जितने भी हैं ये नंबर जो लिखे गए हैं वो छोटे में होंगे, ये टाइपिंग के कारण ये इस तरह हो जाता है तो वो ध्यान दें उसमें। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जो जल गैस जो है इसका फॉर्मूला जो होता है ये होता है C O plus H two, इसका फॉर्मूला होता है जो जल गैस का फॉर्मूला।
ये इसमें एक्सप्लेनेशन दिया गया है, इसको एक बार पढ़ लें वीडियो को पॉज करके। अब नेक्स्ट जानते हैं, डायनामाइट के निर्माण में प्रयुक्त होने वाला रासायनिक मतलब जो केमिकल है वो कौन सा केमिकल का यूज किया जाता है। तो इसमें दिया गया ऑप्शन में ए ग्लाइसेरॉल, बी में दिया गया ग्लाइसेरॉल ट्राई एसीटेट, बी सी में दिया गया है ग्लाइसेरॉल ट्राइनाइट्रेट, डी में है ग्लाइसेरॉल ट्राई आयोडेड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ये हो जाएगा ग्लाइसरॉल ट्राइनाइट्रेट का यूज किया जाता है डायनामाइट का निर्माण करने के लिए। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? मतलब सबसे बड़ा जो जानवर जो है जो कि दूध पिलाता है वो कौन सा जानवर है? इसमें दिया गया है ए में वेल मछली, बी में दिया गया अफ्रीकी हाथी, सी में है दरियाई घोड़ा और डी में दिया गया ध्रुवीय भालू। तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसमें करेक्ट आंसर ये हो जाएगा वेल मछली जो है ये सबसे बड़ा स्तनपायी हमारे पृथ्वी में ये पाया जाता है, जो कि इसकी जो लंबाई जो होती है ये तैंतीस मीटर होती है और इसका जो वजन होता है एक सौ अस्सी मीट्रिक टन से भी ज़्यादा अधिक ये हो सकता है। अब नेक्स्ट प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है? मतलब सबसे कठोर स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट हमारे बॉडी का है। तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में अस्थि, बी में दिया गया है दंतवलक और सी में डेंटिन और डी में दिया गया है सीमेंटम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ये हो जाएगा दंतवलक जो है, जिसको इनामेल बोला जाता है इंग्लिश में, वही हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है, मतलब सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट है हमारे बॉडी का। ये दिया गया हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग दंतवलक, जिसको इनामेल बोला जाता है, और ये दांत के शिखर क्राउन पर अत्यधिक कठोर हार्ड सफ़ेद सा एक चमकीला होता है तथा मुख्यतः कैल्शियम फॉस्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट का ये बना होता है। तो ये भी याद रखें कि इनामेल किससे बना होता है, ये कैल्शियम फॉस्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है, जो कि हमारे शरीर का पार्ट है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें दिया गया ए में रेटिनॉल जीरो फ्लेमिया और बी में दिया गया टोकोफेरॉल से बेरी बेरी नामक बीमारी होती हो, सी में दिया गया है साइनोकोबालामिन के कारण ये रक्त अल्पता, मतलब ये साइनोकोबालामिन की कमी के कारण रक्त अल्पता होती है, और डी में दिया गया है आर्गोकैल्सीफेरॉल के कारण रिकेट्स, मतलब ये रिकेट्स की बीमारी होती है। तो इसमें गलत सुमेलन कौन सा है? तो इसका गलत जो है ये टोकोफेरॉल, ये बेरी बेरी वाला बीमारी, जो ये विटामिन बी के कमी के कारण ये बेरी बेरी बीमारी होता है, तो ये ध्यान में रखें। बाकी जो जितने भी दिए गए हैं ये सभी सही सम्मेलन ये दिए गए हैं।
अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्त निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है? जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये किसको प्रभावित करती है? तो इसमें दिया गया ए में पाचन क्रिया को, बी में लीवर की क्रियाशीलता को, सी में दिया गया है रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को, और डी में दिया गया किडनी की क्रियाशीलता को। तो जो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये ये रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को ही ये प्रभावित करती है, जिसके कारण ये साइलेंट डेथ जिसको बोलते हैं, ये कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण ही ये होता है। अब नेक्स्ट जानते हैं, अब कंप्यूटर नॉलेज से रिलेटेड प्रश्न रहेंगे तो इसे भी ध्यान से देखें। पहला प्रश्न इसमें है, इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस है, मतलब आउटपुट डिवाइस जिसको बोलते हैं, इनमें से कौन सा है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया ए में मॉनिटर, बी में कीबोर्ड, सी में माउस और डी में दिया गया माइक्रोफोन। तो जो आउटपुट डिवाइस जो है वो कौन सा है? तो इसमें से जो मॉनिटर जो है ये आउटपुट डिवाइस है, मतलब जिससे हम लोग को चीज़ें प्राप्त होती है। और जो माउस जो है ये इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड भी इनपुट डिवाइस है, और जो मॉनिटर जिसको हम लोग देखते हैं वो आउटपुट डिवाइस है। अब नेक्स्ट जानते हैं एसएमएस का क्या मतलब है, मतलब एसएमएस का फुल फॉर्म इसमें पूछा जा रहा है। तो इसमें दिया गया है ए में शॉर्ट मेल सर्विस, बी में दिया गया स्मॉल मैसेज सर्विस, सी में दिया गया सिंपल मेल स्कीम और डी में दिया गया है शॉर्ट मैसेज सर्विस। तो एसएमएस का फुल फॉर्म क्या होगा? एसएमएस का फुल फॉर्म होगा शॉर्ट मैसेज सर्विस, इसका फुल फॉर्म होता है एसएमएस का, जो कि कंप्यूटर से रिलेटेड ये मतलब जो हम लोग एसएमएस भेजते हैं वगैरह वगैरह उसको बोला जाता है, उसका फुल फॉर्म जो होता है वो शॉर्ट मैसेज सर्विस होता है। और भी बाकी जो ये दिए गए हैं फुल फॉर्म, शॉर्ट फॉर्म के फुल फॉर्म, वो भी देख लेते हैं। एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? लाइट एम्बेडेड डायोड इसका फुल फॉर्म होता है, ये भी कई बार पूछा जा चुका है, तो इसे भी ध्यान में रखें। और LCD liquid crystal display, USB universal serial bus इसको बोला जाता है full form. VGA that means visual या फिर video graphic adapter, FDD floppy disk drive और केबीडी मतलब कीबोर्ड जिसको बोला जाता है। ये सभी हैं फुल फॉर्म, और भी हैं, इसको भी देख लेते हैं जो कि इम्पोर्टेंट कंप्यूटर अब्रिविएशंस ये सभी हैं। सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का ये फुल फॉर्म मतलब इसका फुल फॉर्म है। रैम का फुल फॉर्म है random access memory, ROM read only memory, P ROM programmable read only memory, E P ROM erasable programmable read only memory इसका फुल फॉर्म होता है। और E E P R O M का फुल फॉर्म होता है electrically erasable programmable read only memory इसका फुल फॉर्म होता है। और एच डी डी का फुल फॉर्म क्या होता है? हार्ड डिस्क ड्राइव इसका फुल फॉर्म होता है। और भी दिया गया है आई या फिर ओ, इसका फुल फॉर्म होता है इनपुट या आउटपुट। सी डी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। डी वी डी का फुल फॉर्म होता है डिजिटल वीडियो डिस्क। और एस एम पी एस का फुल फॉर्म होता है switch mode power supply. P O S T post का फुल फॉर्म होता है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। और बी आई ओ एस का फुल फॉर्म होता है basic input output system, video का विजिबल डिस्प्ले यूनिट। तो ये सभी जो इम्पोर्टेंट कंप्यूटर एब्रिविएशंस हैं इसे भी याद कर लें, हो सकता है नेक्स्ट आने वाले एग्जाम में पूछा जाएगा इन्हीं सभी से रिलेटेड। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं, किसी विंडो को फुल स्क्रीन में देखने के लिए प्रायः कौन सी फंक्शन कुंजी दैट मीन्स की का ये मतलब डिफ़ॉल्ट होता है। तो इसमें दिया गया ए में एफ फाइव, बी में दिया गया एफ नाइन, सी में एफ अलेवन और डी में दिया गया एफ ट्वेल्व। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option number C हो जाएगा, दैट मीन्स एफ अलेवन का इसमें ये डिफ़ॉल्ट की होता है, जो कि फुल स्क्रीन के लिए ये यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट प्रश्न क्या है, वन जी बी में मतलब कितना होता है, ये मेमोरी का ये पार्ट है जिसमें ये क्लासीफाई किया जाता है कि वन जी बी में कितना स्पेस होता है। तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में एक सौ चौबीस सॉरी एक हज़ार चौबीस एम बी, बी में दिया गया एक हज़ार चौबीस के बी, सी में दिया गया पाँच सौ बारह एम बी और डी में दिया गया एक सौ एम बी। तो एक जी बी किसके बराबर होता है? ये होता है एक हज़ार चौबीस एम बी के बराबर होता है एक जी बी जो डाटा हम लोग यूज करते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं, इनसे रिलेटेड भी जान लेते हैं, जो बेसिक यूनिट जो है मेमोरी मेजरमेंट के वो भी जानना बहुत ज़रूरी है। इसमें वन बिट जो होता है ये बाइनरी डिजिट जीरो या फिर वन होता है, और एट बिट्स जिसको बोलते हैं ये वन बाइट के बराबर होता है, जो कि वन बाइट टू निबल्स के बराबर होता है। अब नेक्स्ट है एक हज़ार चौबीस बाइट्स जो होता है ये एक के बी के बराबर होता है, दैट मीन्स किलो बाइट जिसको बोलते हैं, और एक हज़ार चौबीस किलो बाइट जो होता है के बी जो होता है ये एक एम बी के बराबर होता है, और एक हज़ार चौबीस एम बी एक जी बी के बराबर होता है, एक हज़ार चौबीस जी बी एक टी बी के बराबर होता है जिसको टेराबाइट बोलते हैं, और एक हज़ार चौबीस टी बी जो होता है एक पी बी पेटाबाइट के बराबर होता है, और एक हज़ार चौबीस पी बी एक ई बी एक्साबाइट के बराबर होता है, एक हज़ार चौबीस ई बी जो एक्साबाइट जो है ये एक G B that mean Z B zettabyte के बराबर होता है। और बाकी सभी ये सभी याद कर लें ताकि इनसे प्रश्न बन सकते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन यूजर्स को फोटो और वीडियो बांटने तथा रियल टाइम संदेश को सीधे या एक समूह के रूप में भेजने की अनुमति ये देता है। तो इसमें ऑप्शन दिया गया A Twitter, B Instagram, C में व्हाट्सअप और डी में दिया गया है गूगल पिकासा। तो इसका राइट आंसर आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ये व्हाट्सअप हो जाएगा, that means option number C. इसमें क्या होता है कि फ़ोटो वीडियो ये सभी एक साथ भेजा जा सकता है डिफरेंट यूजर्स को। अब नेक्स्ट जानते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा टच स्क्रीन विशेषता से लेस हाथ में रहने वाली कंप्यूटिंग डिवाइस ये माना जाता है। तो इसमें दिया गया ए में ऑटोमेटेड टेलर मशीन, इसको एटीएम बोलते हैं, बी में दिया गया है डेस्कटॉप कंप्यूटर, सी में दिया गया लैपटॉप कंप्यूटर और डी में दिया गया मोबाइल डिवाइस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option number D हो जाएगा, दैट मीन्स मोबाइल डिवाइस जो है वो टच स्क्रीन होता है और इसको हाथ में लेकर घुमा जाता है, मतलब ये रखा जाता है हाथ में। अब नेक्स्ट जानते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, एम एस वर्ड में निम्नलिखित में से किस कुंजी संयोजक का इस्तेमाल टेक्स्ट की सुपर स्क्रिप्टिंग के लिए ये किया जाता है? तो इसमें दिया गया ऑप्शन ए में दिया गया है control plus shift plus B, B में दिया control plus shift plus K, C में दिया गया control plus shift plus equal to और डी में दिया गया control plus shift plus Q. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option number C हो जाएगा। That means control plus shift plus equal to का यूज जो किया जाता है ये टेक्स्ट को सुपर स्क्रिप्टिंग करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब और भी जान लेते हैं जो एम एस वर्ड में जो शॉर्टकट की जो होते हैं, इसमें कंट्रोल प्लस ए का यूज जो होता है ये सेलेक्ट ऑल करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस बी बोल्ड करने के लिए किया जाता है, जो मतलब जिसको सेलेक्ट किया हुआ हो उसको कंट्रोल प्लस बी कर देने से वो बोल्ड हो जाएगा। और सी में दिया कंट्रोल प्लस सी कॉपी के लिए किया जाता है, कंट्रोल प्लस एक्स कट के लिए किया जाता है, control plus P open the print window के लिए किया जाता है, control plus F open find box के लिए किया जाता है, control plus I italic highlighted section के लिए किया जाता है। और भी बाकी ये दिए गए हैं, तो इसको एक बार वीडियो को पॉज करके एक दो बार पढ़ें ताकि और याद कर लें। नेक्स्ट भी इसको भी वीडियो को पॉज करके एक बार पढ़ लें। अब नेक्स्ट जानते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्या है, किसी ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा घटक प्रबंधित किए जाते हैं? तो इसमें दिया गया ए में केवल मेमोरी, बी में केवल प्रोसेसर, सी में दिया गया है डिवाइस एवं सूचना और डी में दिया गया सभी मेमोरी, प्रोसेसर, डिवाइस एवं सूचना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option number D हो जाए। दैट मीन्स सभी मेमोरी, प्रोसेसर, डिवाइस एवं सूचना का जो ये है ये ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा निम्नलिखित में से मतलब प्रबंधित ये किए जाते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न है, कौन सा operating system multiple real time application और मल्टीपल यूजर्स की सेवा करने के लिए मल्टीपल सेंट्रल प्रोसेसर का उपयोग ये करता है? तो इसमें दिया गया ए में time sharing operating system, B में वितरित ऑपरेटिंग सिस्टम, सी में दिया गया है बैच ऑपरेटिंग सिस्टम और डी में दिया गया नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा वितरित ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज इसमें किया जाता है, तो ये ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न है, बाइनरी संख्या प्रणाली को मतलब क्या कहते हैं, मतलब क्या भी बोला जाता है इसमें बाइनरी संख्या को। इसमें जो होता है ए में दिया गया है, ये ऑप्शन दिए गए हैं, ए में बेस दो संख्या प्रणाली, बी में दिया गया बेस एट संख्या प्रणाली, सी में दिया गया बेस सोलह संख्या प्रणाली और डी में दिया गया बेस टेन संख्या प्रणाली। तो जो बाइनरी संख्या प्रणाली होता है इसको बेस टू संख्या प्रणाली भी ये कहा जाता है, जो कि इसमें बाइनरी संख्या में क्या यूज किया जाता है, जीरो और वन को यूज किया जाता है, जिसे बाइनरी संख्या बोलते हैं।
अब नेक्स्ट जानते हैं, अब हिंदी से प्रश्न रहेंगे तो इसे भी ध्यान से देखें और अच्छे से आंसर करें। तो पहला प्रश्न इसमें है, च वर्ण का उच्चारण स्थान मतलब कौन सा है, मतलब च जो वर्ण हम लोग उच्चारण करते हैं वो किस स्थान से च वर्ण का उच्चारण होता है। तो इसमें दिया गया है ए में तालव्य, बी में दिया गया दंत, सी में मूर्धन्य और डी में दिया गया कंठव्य। तो एक बार उच्चारण करके देख लें कि च कहाँ से उच्चारण किया जाता है। तो ये जो किया जाता है च का उच्चारण, ये तालव्य से किया जाता है, मतलब जो जीभ जो होता है वो ऊपर सटता है तो और ये वहीं से ये उच्चारण होता है च का। तो ये देख लें, और बाकी सभी जो उच्चारण होते हैं उसे भी देख लेते हैं। कंठ से क्या क्या उच्चारण होता है, ये अगर स्वर वर्ण को देखा जाए तो अ आ जो होते हैं ये सभी कंठ से निकलते हैं। ये सभी जो है एक बार आप प्रैक्टिस करें कि कहाँ कहाँ से क्या चीज़ निकलता है। तो कंठ से अगर देखा जाए, मतलब जो कंठ होता है यहाँ से क्या निकलता है, अ आ। और व्यंजन में देखा जाए तो ये क ख ग घ अंग ये सभी कंठ से निकलते हैं। अब नेक्स्ट है तालु से क्या क्या निकलता है। तो तालु जो है इसमें ह्रस्व ऐ और दीर्घ ऐ जो है ये तालु से निकलता है। और व्यंजन में देखा जाए तो ये च छ ज झ ञ ये सभी तालु से निकलते हैं। और मृदा से जो है ये री री ये सभी मृदा से निकलते हैं। और व्यंजन में देखा जाए तो ट ठ ड ढ न ये मृदा से निकलते हैं। दंत से री और व्यंजन में देखा जाए त थ द ध न ये सभी दंत से निकलते हैं। ओठ, ओठ से क्या क्या निकलता है, हर्ष औ दीर्घ औ ये सभी ओठ से निकलता है। और व्यंजन में देखें तो प फ ब भ म ये सभी ओष्ठ से निकलने वाले, मतलब ओठ जो ओठों के टकराने से ये होता है प फ ब भ। अब इसको एक दो बार प्रैक्टिस कर लें कि कौन कहाँ कहाँ से निकलता है, आपको अपने पता चल जाएगा कि कहाँ कहाँ से क्या निकलता है। तो इससे भी प्रश्न आने वाले चांसेस हैं, तो देख लें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित निम्न में से नासिक व्यंजन कौन सा है। तो इसमें दिया गया ए में स, बी में दिया गया ज और सी में दिया गया इ और डी में दिया गया ना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका right answer option number C जो हो जाएगा, ये यह इसका जो है नासिक व्यंजन ये है। ये यह टाइपिंग नहीं हो रहा था तो इसको ये ऐसा करके ये यहाँ पर पेस्ट किया गया है। अब नेक्स्ट जानते हैं निम्न समूहों में से किस समूह सब समूह का वर्तनी शुद्ध है। तो इसमें दिया गया ए में दिग्विजय कृतघ्न क्षितिज, बी में दिया गया शिखर प्रकृति मस्तिष्क, सी में है जयश्री दैहिक स्त्रिया, डी में दिया गया वर्तमान अभिलाषा अतिशीघ्र। तो इसमें से शुद्ध वर्तनी मतलब जो करेक्ट लिखा गया है तो ये चूज करने के लिए इसमें बोला गया है। तो इसमें से कौन सा करेक्ट लिखा गया है, तो इसमें जो लिखा गया है ये लिखा गया है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दैट मीन्स जो दिग्विजयी, कृतघ्न और क्षितिज ये सभी करेक्ट हैं। अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, हिंदी स्वरों का वर्गीकरण जब जीभ के भाग के आधार पर किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा भेद उसके अंतर्गत नहीं आएगा। तो इसमें ऑप्शन दिया गया ए में अग्र स्वर, बी में मध्य स्वर, सी में दिया गया पश्च स्वर और डी में दिया गया विवृत स्वर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर विवृत स्वर जो हो जाएगा ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है, वे अविकारी शब्द जो शब्द दो शब्दों, वाक्यों अथवा खंडों को जोड़ते हैं उसको क्या बोलते हैं। तो इसमें दिया गया ए में संबंध बोधक शब्द, बी में विसंवादी बोधक शब्द, सी में दिया गया है क्रिया विशेषण शब्द और डी में दिए गए समुच्चय बोधक शब्द। तो वे उसको क्या बोलते हैं। तो इसमें इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये समुच्चय बोधक शब्द जो है ये दो शब्दों, वाक्यों अथवा खंडों को ये जोड़ता है और इसी को बोला जाता है समुच्चय बोधक शब्द बोला जाता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ये जान लेते हैं इसका डेफिनेशन क्या है, इसको कहता है। तो समुच्चय बोधक अवयव वह शब्द हैं जो दो शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़ता है। वाक्यों को जोड़ने के कारण इसे संयोजक अवयव भी कहा जाता है। जैसे कि अगर देखा जाए एग्जाम्पल में, राजन और इकबाल लंबे हैं, तो ये क्या और क्या कर रहा है, ये जोड़ रहा है। मुझे एक कलम या पेंसिल दो, ये भी जोड़ रहा है। तो यही जो है समुच्चय बोधक शब्द ये सभी कहलाएंगे। अब नेक्स्ट जानते हैं, हिंदी का स्वर घोष, महाप्राण, ओष्ठ्य व्यंजन ध्वनि, ये इसमें कौन सा ये यूज किया गया है। तो इसमें दिया गया ए में भ मतलब हाफ भ है, बी में दिया गया हाफ द, सी में दिया गया हाफ थ और डी में दिया गया है हाफ ह। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर हाफ भ इसका हो जाएगा। That means option number A इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है, कूपन और बिगुल की भाषा का शब्द है, मतलब कौन सी भाषा का ये शब्द है। इसमें दिया गया ए में फ्रांसीसी, बी अंग्रेजी, सी में दिया गया पुर्तगाली और डी में दिया गया जापानी। तो ये कौन सी भाषा का ये शब्द है जो कि कूपन और बिगुल है। ये जो है ये फ्रांसीसी भाषा का ये शब्द है कूपन और बिगुल, और ये इसका option number A right answer हो जाएगा। अब नेक्स्ट जानते हैं, संकर शब्द का अर्थ क्या है, मतलब इस जो संकर शब्द है ये कौन से शब्द का मतलब ये अर्थ है। इसमें दिया गया ए में तत्सम शब्द, बी में दिया गया तद्भव शब्द, सी विदेशी शब्द और डी में दिया गया दो शब्दों सॉरी दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना ये शब्द है जो कि संकर शब्द है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर यही ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जो संकर शब्द है ये दो भाषाओं के शब्दों से ये मिलकर बना एक शब्द है जिसको संकर कहते हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं, आकाश के लिए सही पर्यावरण वाले शब्दों की पंक्ति को चुनिए।
पर्यावरण ये नहीं होगा, ये पर्यावची होगा, ये गलत टाइपिंग हो गया तो इसे सुधार लें। ये पर्यावची शब्द का ये चुनने के लिए बोला जा रहा है। तो इसमें ऑप्शन दिया गया है ए में समीर गगन व्योम, बी में दिया गया आसमान गगन वायोम व्या व्याम, और सी में दिया गया आसमान गगन व्योम, और डी में दिया गया आसमान गगन व्योम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जो पर्यायवाची शब्द जो हैं वे सभी आकाश के ये हैं, आसमान गगन और व्योम, ये सभी पर्यायवाची शब्द हैं आकाश के, ये ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं, निम्नलिखित में वर्तमान काल का उदाहरण मतलब ये कौन सा है? जो प्रेजेंट टेंस जो होता है, जिसको इंग्लिश में प्रेजेंट टेंस बोला जाता है, इसको हिंदी में वर्तमान काल बोला जाता है। तो इसमें वर्तमान काल का उदाहरण कौन सा है ये पूछा जा रहा है। इसमें दिया गया ए में उसने पढ़ा था, बी में दिया गया वह पुस्तक पढ़ेगा, सी में है वह जाता है, और डी में दिया गया यह खेल रहा, वह खेल रहा था। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, इसको खुद से भी कर सकते हैं। तो ये वर्तमान काल का उदाहरण है, ये ऑप्शन नंबर सी इसका हो जाएगा, मतलब वह जाता है, मतलब ये प्रेजेंट में जो चल रहा है। अब अगला प्रश्न जानते हैं। अगला प्रश्न है, लड़का सोता है, ये वाक्य संबंधित है, मतलब किससे संबंधित है? इसमें दिया गया ए में सकर्मक, बी में दिया गया अकर्मक क्रिया, सी में दिया गया दोनों, और डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो ये जो वाक्य है ये संबंधित है अकर्मक क्रिया से, ये संबंधित है, मतलब जिसमें क्रम की आवश्यकता नहीं होती है ये उसको अकर्मक क्रिया कहते हैं। ये डिफिनेशन दिया गया है। अकर्मक क्रिया का मतलब होता है क्रम के बिना, मतलब इसमें क्रम की आवश्यकता नहीं होती है। जिन क्रियाओं को क्रम की जरूरत नहीं पड़ती है या जो क्रिया प्रश्न पूछने पर कोई उत्तर नहीं देती उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। और सकर्मक क्रिया किसको बोलते हैं? जिसको क्रम की आवश्यकता होती है। इसमें उदाहरण दिया गया है अकर्मक क्रिया का उदाहरण, वह जागता है, वे कूदते हैं, सोना चमकता है, पक्षी उड़ रहे हैं, ये सभी अकर्मक क्रिया के उदाहरण हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सम्मिलित है? मतलब इसमें पुल्लिंग दिया गया एक साइड और दूसरे साइड स्त्रीलिंग दिया गया है, तो इसमें सही कौन कौन सा है ये इसमें मतलब मैच करना है। इसमें दिया गया ए शिष्य, बी पिता, सी में दिया गया हाथी, डी में दिया गया सांप। तो ये तो दिख रहा है कि हाथी का ये ऑप्शन नंबर टू जाएगा, हाथी नहीं हो जाएगा, और पिता का माता चला जाएगा, सांप का सांपिन चला जाएगा और शिष्य का शिष्या चला जाएगा। तो इसके अनुसार देख लें कि कौन सा होगा। तो ये इसका हो जाएगा ए का फोर, दैट मीन्स ये ऑप्शन नंबर ए ही दिख रहा है, तो ये ए नंबर हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला है ये भी मिलान करना है, सूची वन से सूची टू को मिलान करना है। इसमें प्रत्यय दिए गए हैं, तो इसमें दिया गया है सूची वन में दिया गया ए में पाठ, बी चाल, सी में दिया गया झटक और डी में दिया गया पशु। तो इसमें से कौन कौन सा प्रत्यय का यूज किया गया है, तो ये इसको मैच करना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, दैट मीन्स ए का हो जाएगा फोर, पाठ, तो दैट मीन्स इसका हो जाएगा ये बी नंबर हो जाएगा, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये एक बार देख लें, बी का हो जाएगा थ्री, दैट मीन्स चाल का आक, और सी का हो जाएगा टू, झटक का झटका, पशु का पशु इक, ये सभी हो जाएंगे करेक्ट। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, भानुदय का संधि विच्छेद निम्न में से कौन सा होगा? तो इसमें कौन सा होगा? ए में दिया गया भानु प्लस उदय, बी में दिया गया भानु प्लस उदय, सी में दिया गया भानु प्लस उदय, डी में दिया गया भानु प्लस उदय। बस इसमें एकार ओकार की मात्रा में बस डिफरेंस है। तो ये इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, that means Bhanu plus Uday, Bhanuday का संधि विच्छेद ये होगा। अब अगला प्रश्न जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, जिस समास में दोनों खंड समान हो, कोई प्रधान या गौण ना हो, उसको कौन सा समास कहते हैं? इसमें दिया गया ए में द्विगु समास, बी में द्वंद्व समास, सी में दिया गया अव्ययीभाव समास और डी में दिया गया कर्मधारय समास। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका right answer option number B हो जाएगा, दैट मीन द्वंद्व समास इसको बोला जाएगा। द्वंद्व समास का डेफिनेशन क्या होता है कि जिस शब्द के दोनों पद प्रधान हो और विग्रह करने पर और यो या अथवा शब्द लगा लगता है उसे क्या कहते हैं? द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे कि माता पिता, माता और पिता, तन मन, तन और मन, ज्ञान विज्ञान, ज्ञान और विज्ञान, ये सभी हैं द्वंद्व समास हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं त्रिभुवन शब्द का में निम्न में से कौन सा समास है? तो इसमें दिया गया ए में कर्मधारय समास, बी में दिया गया तत्पुरुष समास, सी में दिया गया द्विगु समास और डी में दिया गया बहुव्रीहि समास। तो जो त्रिभुवन जो है इसमें द्विगु समास का ही इसमें यूज किया गया है, मतलब त्रि और भवन, तीन भवन ये मिलके बना हुआ है। तो ये इसको देख लें। जैसे कि जिस समास का पहला पद संख्यावाचक विशेषण हो तथा समस्त पद जो है समूह का अर्थ देता है उसे क्या बोलते हैं? द्विगु समास बोलते हैं। जैसे कि पंचतंत्र, पांच तंत्रों का समाहार, त्रिवेणी, तीन वेणियों का समाहार, पंचवटी, पांच वटों का समाहार, ये सभी जो है द्विगु समास के उदाहरण हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न है, वी उपसर्ग से बना शब्द निम्नलिखित में से मतलब कौन सा शब्द है? इसमें दिया गया ए में विराग, बी में विराग, सी में दिया गया विराग, डी में दिया गया विराग। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option number D हो जाएगा, दैट मीन्स विराग इसका जो वी उपसर्ग की यूज करके ये बनाया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिन उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसमें दिया गया ए में बीना, बी में दिया गया बिनौला, सी में बिनदेखा और डी में दिया गया बेनाम। तो जो बिन उपसर्ग का जो यूज किया गया इसमें, इसमें कौन से शब्द में किया गया है? ये किया गया है बिन देखा शब्द में इसका यूज किया गया है।
और ये इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, आंधे की लकड़ी मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? इसमें दिया गया है ए में एकमात्र सहारा, बी में दिया गया है सभी का सहारा, सी में दिया गया आंधे के हाथ की लकड़ी और डी में दिया गया डंडे का सहारा। तो जो आंधे की लकड़ी है इस मुहावरे का जो अर्थ होगा ये हो जाएगा एकमात्र सहारा, उसको बोलते हैं आंधे की लकड़ी होना, मतलब एकमात्र सहारा होना। अब अगला प्रश्न देखते हैं, काठ की हंडी बार बार नहीं चढ़ती, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? इसमें ऑप्शन दिया गया ए में बुरे दिन हमेशा नहीं रहते, बी में दिया गया छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता, सी में दिया गया है लकड़ी का बर्तन अग्नि से जल सकता है और डी में दिया गया है दुर्भाग्य का मारा बार बार नहीं होता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जो काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इसका अर्थ जो होगा ये होगा छल कपट का व्यवहार हमेशा ये नहीं चलता, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। That means option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये था दोस्तों LAB ASSISTANT, PGT, TGT और भी मतलब जितने भी एग्ज़ाम झारखंड में हैं, अगर इस पैटर्न में अगर एग्ज़ाम करवाए जा रहे हैं तो उन सभी के लिए मॉडल सेट काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसको देखें, ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों से। और जो लोग Indian_GS में अभी तक नए हैं और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे। Thank you दोस्तों।